नमस्कार, N.I.O.S. के स्टूडियो में सभी विध्यारतियों का स्वागत हैं, मैं डॉक्टर रिशिकेश मिश्रा, सहाचार्य, सिक्षाविभाग, जैपू नेशनल इनिवर्स्टी जैपूर, आज हम समाजिक विज्ञान में अनुभवात्मक अधिगम पर चर्चा करेंगे अर्थात ऐसा अधिगम जिसमें अनुभव पर विशेश जोड दिया गया है, अगर हम इस अधिगम पिरामिट को देखें, इसके अंदर हमने एक तरफ सिक्ष्ण विध्यों को रखा है, और एक तरफ हमने रखा है कि अधिगम कितना धारन होता है, तो आप ये देखेंगे कि अगर आप व्याख्या करते हैं और उससे जो सीखते हैं वो सिर्फ पांच पतिशत ही होता है, अगर आप कोई चीज पढ़ते हैं तो उससे जो अधिगम धारन है वो केवल दस पतिशत होता है, अगर हम श्रव दृष्ण को प्रयोग करते हैं और उसके माध्यम से कोई च जो है हम धारण कर सकते हैं ठीक वैसे ही विचार विमर्ष के द्वारा जो ग्यान हम प्राप्त करते हैं वह 50 पतिशत तक धारण कर सकते हैं वहीं करके सीखना यानि learning by doing अगर हम करके सीखते हैं तो वो ज्यान जो है 75 यानि 75 प्रतिशत जो है हम धारन कर सकते हैं लेकिन अगर हम ऐसा ज्यान जो दूसरों को देते हुए प्राप्त करते हैं जहां पर अनुभव प्रात्मिक होता है ऐसे ज्यान का अधिगम धारन जो है 90 प्रतिशत होता है यानि इससे एक बात समझ आती है कि जिस ग्यान में अनुभव प्रमुक है वो ग्यान ज़्यादा इस्थाई होता है और उसका धारण अवदी भी ज़्यादा होती है अब समझने की बात ये है कि भाई आखिर अनुभवात्मक अधिगम है क्या मा लीजिये कि मुझे विभिन जानवरों के विशे में पढ़ना है और मैं अपनी समाजिक विज्यान की पुस्तकों का अध्यन करूँ और उसके माध्यम से विभिन जानवरों के बारे में ज्यान प वहाँ पर मैं विभिन तरह के जानवरों को देखता हूँ, उनके क्रिया कलापों को देखता हूँ, उनके बारे में जानता हूँ, वो ग्यान जादा सबल और इस्थाई होगा, क्योंकि जो ग्यान हमने अपने अनुभों के द्वारा प्राप्त किया है, वो ग्यान जादा इस प्रतिपुस्ट हो चुकी है अगर हम देखें कि अनभवात्मक अधिगम क्या है तो यह एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा अधिगम करता यानि जो लर्नर है वो सीधे अपने अनभवों के आधार पर ग्यान कोशल और मुल्यों का निर्मार करता है जैसा कि आप जानते हैं ज इसमें भी तीन चीजों पर विशेश बल दिया गया है और जो तीसरा पक्षक क्रियात्मक जिसमें करके सीखने पर जोर दिया जाता है वो ज़्यादा प्रमुक्ता से प्रियोक किया जाता है क्यूंकि उसके द्वारा हमें अनुभव प्राप्त होता है और वो अनुभव हम मारे ज्यान को जादा चिरिस्थाई रखता है अब बात यह है कि साब अनुभवात्मक अधिगम जो है उसकी प्रक्रिया क्या है अगर हम अनुभवात्मक अधिगम की प्रक्रिया को समझना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें ये मालू होना चाहिए कि भाई अवधार्ना क्या है किस नई अवधार्ना के बारे में हम जानना चाह रहे हैं और अवधार्ना हमेशा वही होनी चाहिए जिसमें विध्यारती को फिल्ड एक्सपिरियंस यानि की छेत्रकार और अवलोकन प्राप्ठ हो सके यानि हमें उन्हीं अवधार्नाओं को लेना चाहिए जिसके अंदर विध्यारती को छेत्रकार करने का और अवलोकन करने का मौका मिल सके क्योंकि इसी के द्वारा उसे अनुभव प्राप्ठ हो सकेगा शेत्रकार के लिए योजना का निर्मार करना जिससे विध्यारतीयों को प्रतम अनुभव प्राप्ठ हो सकेगे और विध्यारतीयों गिज्यान को रहा है कि जब भी वो किसी भी फिल्ड experience के lesson plan को बना रहा है किसी की योजना का निर्मान कर रहा है तो उसमें उसका प्रकार इस तरह का होना चाहिए उसकी प्रक्यति इस तरह की होनी चाहिए कि उसमें विध्यारति को अधिक से अधिक प्रतम अनुभपरापत हो सके जब विध्यारती को अनुभव प्राप्थ हो जाता है जब वो फिल्ड में जाता है वहाँ पर वो प्रथम दिश्ट्रिया के रूप में उस ग्यान को अरजित करता है तो सिक्षक का ये जमिदारी है कि वो उसे प्रतिपुष्टी उसे फीडबेक जरूर दे क्योंकि फीडबेक के द्वारा प्रतिपुष्टी के द्वारा विध्यारती ये समझ सकता है कि जो ग्यान उसने अपने अनुभव के द्वारा प्राप्थ किया है वो कितना न्याय संगत है कितना प्रासंगिक है और जब सिख्षक को ये लगता है कि ये जो ज्ञान है ये प्रासंगिक है और इस विशे के लिए बड़ा उपयोगी है तो उस ज्ञान को वो अन्य विध्यारतियों के साथ साजा करता है और अन्य विध्यारति वो सिख्षक जो भी अरजित ज्ञान है उसकी वैदता को ग्याद करते हैं कि ये जो ज्ञान हमने प्राप्ट किया है वो हमारे इस अन्भों के लिए कितना वैद्य है कभी कभी ऐसा होता है कि जब हम फिल्ड एक्स्पिरियंस में जाते हैं छेत्रकार में जाते हैं तो हम ऐसे कई अन्भों को प्राप्ट करते हैं जो हमारे लिए इतने उपयोगी नहीं होते हैं इसलिए अंतिम पड़ाओं के अंदर हमें ये देखना है कि जो ज्ञान हमारे लिए जरूरी है उन्ही को ही हम वैदता प्रदान करें। विध्यारतियों यहाँ पर ये समझने की बड़ी आवशकता है कि जो अनुभवात्मक अधिगम है उसका चक्र क्या है। क्योंकि जब तक हम इसके चक्र को समझ नहीं सकेंगे हम अनुभवात्मक अधिगम को भी समझ नहीं सकेंगे। यानि हम ऐसे कोई भी क्रिया कलाप जिसमें हमें मौका मिले कि हम अपना मुल्यांकन सोयम कर सकें और जो हमारे साथ अनवालक या अनचात्र शामिल है उनका भी मुल्यांकन हो सकें इस तरह के क्रिया कलापों को इस्थान देना चाहिए। दूसरा जो इसका चरण का भाग है वो है प्रकाशन। जब बच्चों को यानि विध्यारतियों को क्रिया कलाप का अनभव हो जाता है तो इसके बाद अनभव के दौरान क्या अवलोकन किया, क्या महसूस किया, इस जानकारी को आपस में बाटने या प्रकाशन के लिए तै अनियार हो जाते हैं ऐसी कई क्रिया कलाप होते हैं जिसमें विभिन प्रकार के विध्यारतियों को अलग अलग अनभव होते हैं और जरूरी है कि जो विध्यारतियों को वो अनभव प्राप्त हो रहे हैं वो अनभव प्रकाशित हों क्योंकि अगर वो अनभव प्रकाशित नहीं होंगे तो उनकी जो धारना है वो बदल नहीं पाएगी तो जरूरी है कि आप जो भी अनभुख करें जो भी महसूस करें जो भी अवलोकन करें वो सभी के सभी चीजों को प्रकाशित करना ज़रूरी है अति आवश्यक है अगर हम इसके तीसरे चरण को देखते हैं तो यहां पर है प्रक्रिया बनाना यह चरण इस अधिगम चक्र का केंद्र बंदू है यह चरण इस चक्र का समू गातिक अवस्ता है जिसमें समूहों के सदस्यों के द्वारा बाटे गए अनभवों का व्यवस्तित मुल्यांकन होता है यानि कि अगर हमने कोई भी क्रिया कलाब स इन चरड के अंदर उन सभी अनुभवों को व्यवस्थित करके उनका मुल्यांकन करें। अनुभवात्मक अधिगम के चक्र के संदर में जो चौथा चक्र है वो है समानिय करन करने का। जो ज्यान जो प्रक्रिया के माध्यम से हमने व्यवस्थित कर लिया है। उसका मुल्यांकन कर लिया है अब इस अवस्था में समू में प्राप्त किये गए अनभवों में समानता है या नहीं इस बारे में समू के सदत से जागरुक रहते हैं और इस बात पर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं क्योंकि किसी भी क्रिया कलाप के प्रती समान्य विचार होना अति आवश्यक है यदि माली जे आप कोई क्रिया कलाप कर रहे हैं ऐसे मैं अगर उधारन के द्वारा इसको समयने की कोशिश करूँ कि अगर कोई विध्यारती जो है दिल्ली आकर कुतुब मिनार का भ्रमण करने जा रहे हैं और सभी सदस्यों ने वहाँ के आसपास की चीजों को देखा तो जो उन्होंने अवलोकन किया उसके बाद जो ज्ञान उन्होंने साज़ा किया हमें इस बात पर विशेश ध्यान रखना है कि जो अनुभव हर विध्यारती प्रकाशित कर रहा है क्या उसमें समानत है या नहीं है और क्योंकि वह चीज़ एक है तो उसमें विभिनता विशमता होना अति आवश्यक नहीं है जरूरिए ये हैं कि विशमता नहों समानता हो और जब हमें लगता है कि इस किरिया कलाप के जो यह विचार यह अवलोकन यह अनभव जो समानी करण होकर हमारे सामने आ गए हैं अब हम इस अंतिम अवस्था में इनको लागू कर सकते हैं और इसको लागू करने में सिख्षक जो है वो विध्यारतियों की सहायता करता है ये एक चित्र के माध्यम से समझने के आप कोशिश कीजेगा कि किस तरह से जो पहला इसके अंदर चरण है प्रगूई करन अधिकम के प्रभावी और भोग की योजना हमें पहले योजना बनाना है उसके बाद अनुभव क्रिया कलाब करने हैं फिर तीसरा प्रक्रिया विधी पैटन और गतिक की चर्चा जो हमें अनुभव प्राप्त हो रहे हैं ठीक है उसके बाद उन अनुभवों को प्रकाशित करना और फिर उनको समानिकरन करके वास्तविक जगत के सिध्धानतों के रूप में विक्सित करना यही अनुभवात्मक अधिगम का चक्र है और इसक को समझना अतियावश्यक है अब हम इस अनुभवात्मक अधिगम को समझने के लिए एक उधारन का प्रयोग करते हैं इस उधारन के माध्यम से हम एक नई अवधारना जो बच्चों को समझाने जा रहे हैं जिसमें विध्यारतियों को वास्तविक अनुभव प्राप्त हो स के उसके लिए हमने एक अवधार्णा का चुनाव किया जिसका शिष्षक भी चुनाव है एलेक्शन और इसके अंदर जो है हमने विद्याले इस तर पर छात परशट का चुनाव कराने का निर्ने लिया वास्तविक रूप में भी कभी लोगसभा के कभी रासभा के चुनाव ह पांच हो, छे, साथ, आट, नौ, दस तो ये जित्ती भी कक्षाई है वो हमारे इस अवधाना के अंदर गत एक निर्वाचन छेत्र है सभी कक्षाओं के विध्यारती जो है चुनाव मैदान में है और सभी के पास अपना चुनावी चिन है प्रतीक है जैसा आप देखते भी है कि विभिन पार्टियों के प्रतिभागी जो होते है वो चुनाव में शामिल होते है और सभी पार्टियों के पास अपना चुनाव चिन होता है जिसके द्वारा वो एक दूसरे में विभेद कर सकते है इस अउधाना के अंदर हम ये कोशिश करते हैं कि इसमें वो सभी प्रक्रियाएं शामिल हो जो वास्त्विक रूप से होती है जैसे कि मद्दान दिवस की घोशना करना कि भाई किन किन दिनों पर मद्दान होंगे किस दिवस को इसका परिनाम होगा इसके लिए एक निर्वाचन अधिकारी जो कोई सिक्षख होता है उसका भी निर्वाचन किया जाता है चुनाओ परिनामों की घोशना की जाती है उसके बाद सभी चुने गए चात्र जो उस चुनाओ में शामिल हुए हैं और जीते हैं वो सभी चात्र शपत लेते हैं और यही चात्र जो है आपस में मिलकर इस परिशत के नेता चुनते हैं तथा एक समिती बनाकर विद्याले के कारे देखते हैं अगर आप वास्त्विक रूप में भी इस चीज को देखें तो अगर जिस तरह से राजसभा लोकसभा के चुनाव होते हैं विभिन प्रतिभागी भाग लेते हैं चुनाव जीतते हैं उसके बाद जो पार्टी सबसे अधिक सीट जीतती है वो अपना नेता चुनती है और उस जो अवधार्णा है इसमें जो है फीडबेक यानि प्रतिपुष्टी देना भी बड़ी आवश्यक है जो की सिक्षक की जमिदारी है तो इसके अंदर पूरी कक्षा जो है वो छात परिशत के चुनाव की प्रक्रिया की चर्चा करेगी यानि कि जो पूरी कक्षा है जिन ज आत्मसात करें जिससे कि उनका इस विश्यक के प्रतिज्ञान जो है वो बढ़ सके और इस्थाई रहे हम इसके लिए इस सारी प्रक्रिया जो भी प्रक्रिया इसमें शामिल होती है उसकी चर्चा करते हैं अब जो अंतिम पड़ाव है कि आखिर इस अवधार्णा का प्रमा प्रियास किया अब अगर हम उसे कक्षा के अंदर उसको प्रमारिक कृत करना चाहते हैं तो उसके कई तरीके हैं मा लीजे कि देश में किसी भी कोने में कोई चुना हो रहा है तो हम ये कारे कर सकते हैं क्योंकि उस चुनाव से संबंदित विभिन लेक विभिन घटनाए समा समाचार पत्रों में छपती हैं चाहे तो हम उन समाचार पत्रों में से उन घटनाओ को काटके उसका एक कुलाज बनाकर कख्षा में प्रदरशित कर सकते हैं इससे विध्यारतियों को यह अनुभभ हो कि चुनाव के ये ये चरन होते हैं ठीक है और इस चरनों के द्वारा ही किसी भी छेत्र किसी भी इस्तर का चुनाव संपाधित किया जाता है और दो दूसरा इसका तरीका है इसमें ये है कि हम चुनाव से संबन्दित कोई टेली फिल्म दिखाकर बच्चों के अंदर इसके प्रती उस्साह जाग्वित करें, इससे विध्यारती कोई भी टेली फिल्म देखकर वो अनुभख कर सकेगा कि किस तरह से चिनाव होते हैं, किस तरह से इसमें लोग शामिल होते हैं, इसकी क्या प्रक्रिया होती है इसके बाद ये किस तरह से राज के एवन केंद्र के कारियों को प्रभावित करते हैं विध्यारती इस अवधार्ना को समझ सकेंगे जो तीसरा और जिसको हम कहें कि सीधे प्रथम अनुभव प्राप्त करना इसके अंतरगत हम ये कर सकते हैं कि हमारे चेतर में, हमारे राज में कोई भी इस्तर का चुना हो रहा हो चाहे वो ग्राम पंचायत का हो, पंचायत समिती का हो, जिला परिशद का हो, राज सभा का हो, लोग सभा का हो, विधान सभा का हो, इसमें हम सीधे भागिधारी ले सकें। ये वसुता शायद होना मुश्किल है, लेकिन जो लोकल बॉडिज होती है, जो आपके ग्राम पंचायत है, पंचायत समिती है, जिला परिशद है, या नगर निगम है, या नगर पालिका है, इन चुनाओं के अंदर हम भागिधारी ले सकते हैं। और इन में हम भागिधाई लेकर हमें इस अवधार्ना का प्रतम अनुभव जो है, वो प्राप्त हो सकेगा। तो इस तरह हम ये देखते हैं कि अनुभवात्मक अधिगम जो है, वो अनुभववव पर आधारित है। जो चीजें हम करके सीखते हैं, जो अपने अनुभव के द्वारा सीखते हैं, वही ज्ञान हमारे लिए इस्थाई होता है। इसके लिए ये जरूरी है कि हम अनुभवात्मक अधिगम के विभिन चर्णों को समझ सकें, उसके चक्र को समझ सकें, अगर हम उसके चक्र को, उसकी प्रक्रिया को समझ नहीं सकेंगे, तो हम अनुभवात्मक अधिगम को भी समझ नहीं सकेंगे. और समाजिक विज्ञान के अंदर विशेश्ट हम अनुभवात्मक अधिगम पर ही विशेश बल देते हैं इस तरह हम ये देखते हैं कि अनभवात्मक अधिगम जो है जो कि समाजिक विज्ञान विशेव के एक महत्पूर विधी के रूप में आज कल जादा प्रशलित है क्योंकि आज का जो सिख्षा अधिगम प्रक्रिया है उसमें छात्र केंदृत ना होकर समुकेंदृत की तरफ हम अग्रेसर कर रहे हैं पहले ये सिख्षिक केंदृत था फिर ये छात केंदृत हुआ आज हमारा बल जो है वो समुकेंदृत पर है तो इसके लिए जरूरी है कि हर एक विध्यारती वो हर एक प्रक्रिया के अंदर शामिल हो उसमें अपने अनुभव प्राप्त कर सके और उस अनुभवों का प्रकाशन कर सके और हमें कोशिश करनी चाहिए एक शिक्षक होने के नाते कि हम किसी भी क्रिया कलाब से संबंदित ज्यान को समानिक करन कर सके और फिर उसे लागू करें लेकिन इसके लिए जरूरी है कि जो हमारा विध्यारती है वो पहले इस अवधार्णा को समझ सके कि अनुभवात्मक अधिगम है क्या इसके क्या चरण है इसके क्या प्रक्रिया है और जब विध्यारती इस चीज को सम सकेगा और उसका प्रियोग जो है वो अधिक से अधिक कर सकेगा अपने ग्यानारजन में और जब वो ग्यानारजन में इसका प्रियोग करेगा तो वो उसका लाव उसे अवश्य मिलेगा इनी शब्दों के साथ मैं इस विचार चर्चा को यहीं पर समाप्त करता हूं और एना आपने वादे